Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ श्री कैसे बनाते हैं। तो कुछ लोगों को तो पता है श्री क्या है, लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता है। तो श्री है बंगाली ट्रेडिशनल में यूज़ होती है शादी और पूजा में आरती करने के लिए। तो मेरे घर में पूजा था तो तब मैं इसे बनाया था। ट्रस्ट मी गाइस, मैंने यूट्यूब देख के इसको फर्स्ट टाइम बनाया था और फर्स्ट टाइम में ही बहुत ही अच्छा बना था। तो वही वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इसको बनाना बहुत ही ईजी है। मैंने फोर बनाना लिया है, उसको अच्छे से मैश कर लिया है। अभी इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा। तो आप कौन सी डिज़ाइन बनाने वाले हो श्री का, उसके हिसाब से आपको चावल का आटा लेना है। तो इसको गूंदने के लिए मैं गंगा जल की यूज़ कर रही हूँ। तो इसको अच्छे से गूंद लेना है आटे की तरह। तो ये रेडी है। तो मैं आज श्री में बनाने वाली हूँ कमल के फूल। उस हिसाब से मैंने तीन आटे की लोइयाँ डिवाइड कर लिया है, आप देख सकते हो। तो अभी मैं इसमें कलर मिक्स करने वाली हूँ। तो मैं कलर के लिए यूज़ कर रही हूँ ये कैमल का फैब्रिक रंग। तो फर्स्ट मैं येलो कलर बना रही हूँ। तो येलो कलर को मिक्स कर रही हूँ। जो कमल के फूल की मिडिल पार्ट होता है उसको मैं बना रही हूँ। तो आप लाइट कलर से स्टार्ट करना बनाना, क्योंकि नहीं तो आपको बार बार हाथ धोना पड़ेगा इस रंग की वजह से। तो पहले मैं येलो कलर को अच्छे से मिक्स कर लिया है आटे के लोइया में। तो ये रेडी है गाइस, आप देख सकते हो। अभी मैं सेकंड जो आ, कमल के फूल के जो पंखुड़ियाँ होते हैं उसको मैं बनाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैं सेम कैमल का जो रेड फैब्रिक कलर होता है उसको मैं मिक्स कर रही हूँ चावल के आटे में। तो अच्छे से इसको मैश कर लेना है। तो आटे की लोइया पहले से ही वाइट था, इसीलिए ये पिंक हो गया है, आप देख सकते हो। तो इसको मैंने अच्छे से गूंद लिया है, ये भी रेडी है। तो अभी मैं बनाने वाली हूँ लोटस की जो पत्ते होते हैं उसको मैं बनाने वाली हूँ। उसके लिए सेम मैं कैमल का ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें ग्रीन कलर मिक्स करने के बाद अच्छा सा कलर नहीं आ रही थी, इसलिए मैं ग्रीन कलर के साथ थोड़ा सा येलो कलर मिक्स कर दिया है। तो इससे पत्ते की रंग और भी ज़्यादा उभर के आया है और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो इसको भी मैं अच्छे से मैश कर रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ, आप देख सकते हो। तो ये भी रेडी है गाइस मिक्स करने के बाद। तो अभी मैं इसका डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैं थाल में थोड़ा सा गंगा जल लगा रही हूँ इसको स्टिक करने के लिए। तो लोटस का जो मिडिल पार्ट होता है उसको मैं एक लोइये की तरह बना लिया है, आप देख सकते हो। इसको मैंने लगा दिया है गंगा जल की हेल्प से। तो अभी मैं इसका मिडिल में जो गोल गोल छोटा छोटा बॉल है उसको मैं बना रही हूँ। तो मैंने ऐसे छोटा छोटा तीन चार बॉल बना लिया है। तो इस तीन चार बॉल को मैं फिर से आ, मैं इसके ऊपर स्टिक करूँगी। उसके लिए मैं फिर से गंगा जल लगा रही हूँ। तो गंगा जल लगाने के बाद इसको स्टिक कर दिया है। तो अभी मैं पंखुड़ियाँ बनाने वाली हूँ लोटस का। तो उसके हिसाब से मैंने मेज़रमेंट कर लिया है मुझे कितना लोइया चाहिए, तो उसके लिए मैंने डिवाइड कर लिया है। और अभी मैं आ, कमल के फूल के जो पंखुड़ियाँ होता है उसको मैं बना रही हूँ। ऐसे लीफ शेप में बनाना है, बहुत ही ईजी है, आप देखते जाओ।
बहुत ही ईजी है बनाना गाइस, आप ध्यान से देखोगे तो बहुत ही इजी लगेगा। और अभी मैं टूथपिक की यूज़ कर रही हूँ इसके ऊपर डिज़ाइन करने के लिए। तो मैंने ये टूथपिक की हेल्प से मैं इसके ऊपर डिज़ाइन कर रही हूँ। मैंने टूथपिक को थोड़ा सा गंगा जल में डिप कर लिया है और उसके बाद मैं इसे ऐसे डिज़ाइन दे रही हूँ लीफ की तरह। तो उसके बाद इस पंखुड़िया को स्टिक करने के लिए मैं फिर से थाल में थोड़ा सा गंगा जल लगा रही हूँ तो पंखुड़िया को स्टिक करने के लिए। तो ऐसे ही इसको स्टिक किया जाता है गाइस। तो ऐसे मैंने पंखुड़िया लगा दिया है और भी पंखुड़िया इसको लगाना है, इसको और भी ज़्यादा अच्छा बनाना है, इसके लिए और भी ज़्यादा पंखुड़िया चाहिए हम लोगों को। तो इसके लिए मैंने और भी कुछ पंखुड़िया ले लिया है। तो अभी आप देख सकते हो फिर से मैं गंगा जल की हेल्प से ऐसे स्टिक करके थोड़ा सा उठा के पंखुड़ियों को उठा के ऐसे लगा रही हूँ। आप देख सकते हो थोड़ा सा मैं इसको बेंड कर रही हूँ ऐसे लीफ को। तो इस तरीके से आपको इसको स्टिक करना है, लगाना है, बहुत ही इजी है, आप देखते जाओ। तो वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। तो अभी ख़त्म नहीं हुआ है गाइस। तो या गाइस, तो अभी मैं थ्री लेयर बनाया है ये कमल की फूल की। तो मैंने ये थ्री लेयर बना के रेडी कर दिया, थोड़ा सा डिटेल्स कर रही हूँ इसके ऊपर। तो अभी मैं कमल की फूल की जो पत्ते होते हैं उसको मैं बना रही हूँ। ऐसे मैंने गोल एक लोइया बना लिया है, उसको थोड़ा सा चपटा बना दिया है और बनाने के बाद मैं फिर से इस तरीके से टूथपिक की हेल्प से मैं डिज़ाइन कर रही हूँ इसके ऊपर। आप देख सकते हो बहुत ही इजी है इसको बनाना। ट्रस्ट मी गाइस, मुझे पता नहीं था कि फ़र्स्ट टाइम में मैं इतना अच्छा श्री बनाऊंगी। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और आपको अगर श्री बनाना नहीं आता है मेरे वीडियो देख के ज़रूर बनाइएगा। और कैसा लगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा मेरे वीडियो को। So bye guys, love you all, thank you for watching. और लास्ट में ना इसमें मस्टर्ड ऑयल डालते हैं और इसमें थोड़े से धान भी डालते हैं। तो ये रेडी है Shri. So bye guys, love you all, thank you for watching. मिलते हैं हम दूसरे कोई वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all.